महिला प्रीमियर लीग का अलिमिनेटर मुकाबला शुक्रबार को मुंबई इंडियन्स और यूपी वरियर्स के बीच नवी मुंबई के डिवाई पाटल स्टेडियम में खेला जाएगा इस मुकाबले में कांटे की टक्कर होने की समभावना है लीग स्टेज के बाद 8 में से 6 मैच जीतने वाली मुंबई जहां पॉइंट स्टेबल में दूसरे स्थान पर थी तो 8 में से 4 मैच जीती यूपी की टीम तीसरे स्थान पर रही थी अब एक तरह से वर्चुल सेमी फाइनल में दोनों टीमें आमने सामने हैं दिल्ली कैपिटल्स की टीम बहतर नेट रिंडरेट के कारण मुंबई से आगे निकलते हुए टॉप पर रही और सीधे फाइनल में पहुँच गई मुंबई की कमान जहां भारतिय कप्तान हर्मन प्रीट को और समभा लेंगी वहीं यूप की कमान आस्ट्रेलिया इविकेट की पर बल्ले बाच अलिसा हीली के हाथों में होगी इस लीग में दोनों टीमों का दो बार आमना सामना हो चुका है पहले मैच में जहां मुंबई ने यूप को आठ विकेट से हराया था वहीं दूसरी बिरंट में यूप ने बदला पूरा करते हुए मुंबई इंडियंस को पाँच विकेट से मात दी थी अब तीसरा मुकाबला जो नौकाउट होने वाला है वहाँ इन दोनों ही टीमों के बीच काटे की बिरंट देखने को मिल सकती है